वन प्लस सेवेन का ऑक्सीजेन ओस्ट टुएल इंड्रोइटेन बिस्ट्रोम रेडमी के नोट सेवेन प्रो डिवाइस के लिए अवेलवल है जिसमें जो काफे कुछ चीजें इंप्रोम्मेंट और चेंजमेंट की गई है तो इस वीडियो के अंदर में आपको कम्प्लेट ड और यह वाचिंग एक ओफिस का सेकेंड चैनल टेक गेम और इस वीडियो के हम अंदर बात करने वाले है वन प्लस सेवेन के पोर ट्रोम के बारे में जो किंड्रोइट मी के नोट सेवेन प्रो डिवाइस लिया है यहाप आप देख से तक डिवाइस में आपको टेखनी को मि यहाप देखनी को मिल जाता है यहाप पर इसे बनाने के लिए तो आपको नाम देखनी को मिलता है बैक यो चलते तो सिस्टम में वही सारे ऑप्सन जो की परफेक्ट वरकिंग है आप एकाउंट वगरे यूज कर सकते हैं और हमारा जो फेस अनलोकिंग है यह वह जो परफे सेवल क्यूक सेटिंग और सासे यहां पर बटन इंस्टेंट लॉक वगरा जो की प्रोपर तरगी से काम करता है वहीं पर हमाते हैं बटन एंड कुस्टमाइजिशन पर आपको यहां पर नेपर का कुस्टमाइजिशन नहीं को मिल जाता है जहां पर आप Android 10 का जो पिल से इस यहां पर आते हैं साउंड के प्रोफाइल में तो यह सारे उप्सन आपके लिए वरकेवल हैं बट हर बार जो डॉलवी हमें पोर्ट रूम के अंदर बग देहनी को मिलता है इसका पाइड डिफॉल बगी है बट आप अलग से मोडियूल यूज करना चाहते हो तो यूज कर है लेकिन लाइटनिंग आपको देहने को नहीं मिलता है डिस्प्ले के अंदर आपको अड़ेटेट ब्राइटनेस जो कि अटो ब्राइटनेस से यह पर्फिक्ट काम करता है इसमें कोई भी इसूज नहीं आता है ताब इसका फूल बेनेफिट है यहां पर ले सकते हो कोई पर आपको देखने को मिलता है फुल स्क्रीन नाइट मोड आपको फुली वर्किवाल देखने को मिलता है इसमें कोई भी कमी नहीं है वीडियो इन्हेंसर वर्किंग है एंबेंट के अंदर आपको मिलता है निव नोटिविकेशन बट आप यहां पर लैप्टू चेक करते हो तापको यह देखने को मिलता है जो कि इस पोर्ट के अंदर हमें दिखाई देता है वहाँ पर डिस्प्ले और रोटेशन बगरा यूज कर सकते हो इनमें जो इसूज देखने को नहीं मिलता है वाइफाई होट एस्पोर्ट यूज कर पाऊगे कोई भी प्रॉलम नह नहीं आता है डिवल चैनल नेट्रोक असलेरेशन भी आपको दिखाई दे रहता है यहां पर वहाँ पर नेट सेप्टी के बात करें तब कर नेट सेप्टी यहां पर पास नहीं है फिल है तब को बैंकी के एप यूज करने प्रॉलम आ सकती है जियो से आप कॉल वगरे कर सक यहां पर यहां पर जो स्कॉर हमें देखने को मिल जाता है वह 185556 का जो कि मैं कहुँए अच्छा है क्योंकि 7.2.2 का मैंने यहां पर यूज किया है और अकथर इस वर्जन के ऊपर हमें जो 177 का स्कॉर दिखाई देता है जब यह यहां पर आसको का तो आप यह पर पब्ज यहाँ पर पर्फेक्ट आपको वर्किंग देखने को मिलता है रही बात DRM-n411 का बड़ अभी कोई फर्क परने वाला है नहीं कि सारे कॉंटेंट 480 पर फिक्स कर दिये गए हैं लेकिन यहाँ पर सपोर्ट मिल जाता है तो DRM info भी आपको यहाँ पर सपोर्ट दिखाई देता है तिन में कोई भी इसूज देखने को नहीं मिलता है अब रही बात कि किंकिन फाइलों के जोट पड़ेगी अगर आप इसे फ्ल साथ यह गूगल प्ले सर्विस वे आपको लगेगा क्योंकि फर्स टाइम में इंक्लूट नहीं रहता है ता आप अपने गूगल के एकांट पर करें साइन नहीं कर पराऊगे तो यह दोनों फाइलों के जूरुत पढ़ेगी फ्लैस करने के लिए और फ्लैसिंग मेंट बि लगाई के लिए अपने कर दो कि लोगे टाइलों के लिए आपको लेगा जापको लेगा कर दो आपको लिए लोगे एकांट मेंट जए खाएलों कर दो दो बिए प्लेस करें।